राम राम। आज हम श्रीमद् भगवत गीता के अध्याय छः Aatma Sanyama Yogo का श्लोक इकतीस संस्कृत उच्चारण और हिंदी अर्थ सहित सीखेंगे। पहला चरण स व के ऊपर है आधा र, स के साथ आधा र पढ़ेंगे सर और व में अ मिक्स करेंगे सर्व। भू पे बड़े ऊ की मात्रा लंबा खींचेंगे, त में अ मिक्स करेंगे भूत। इसके बाद में मात्रा के अंदर जो आधा स है उसको ऐसे पढ़ेंगे भूतस, थ पे ई की मात्रा थी त, भूतस्थित। शब्द पूरा आने के बाद त पे अनुस्वार आधा म, भूतस्थितम। यो माँ के ऊपर बिंदी है वो होता है आधा म, ये माँ नहीं है माम है, माँ और आधा म, माम। पहला चरण वापस से थ और त, इन दोनों का उच्चारण क्लियर होना चाहिए पहले चरण में। सर्वभूतस्थितं यो माम। दूसरा चरण भ पूरा है, भ में अ मिक्स करेंगे भ, ज के साथ आधा त भजत, ये क में अ मिक्स करेंगे क और आधे त के साथ व पूरा त्व, ये कत्व भजत ये कत्व। माँ मात्रा के अंदर आधा स, जैसे अपन ने पहले चरण में भूत में त के साथ आधा स पढ़ा, बिल्कुल वैसे मास थ पे ई की मात्रा थित, मास थित, त में अ की मात्रा तो विसर्ग को पढ़ेंगे ह, मा स्थितः। सेकंड चरण फिर से भजत ये कत्वमास्थितः। पहला और दूसरा चरण साथ में सर्वभूतस्थितं यो माम भजत ये कत्वमास्थितः। तीसरा चरण स में अ मिक्स करेंगे, व के ऊपर आधा र सर, व में अ मिक्स करेंगे सर्वथा, व में अ मिक्स किया व, त के ऊपर आधा र, व के साथ वो आधे र को पढ़ेंगे वर, त में अ मिक्स किया वर्तमानो, नो के बाद में एस जैसा शेप में है अवग्रह, नो की मात्रा को खींचते हुए पी बोलना नो पी, वर्तमानोपि। तीसरा चरण फिर से सर्वथा वर्तमानोपि। चौथा चरण स में अ मिक्स किया स योगी, गी की मात्रा बड़ी लंबा खींचा, म में अ मिक्स किया मई, व में अ मिक्स किया त के ऊपर आधा र वर, त में अ मिक्स किया वर्तते। चौथा चरण फिर से स योगी मयि वर्तते। तीसरा और चौथा चरण साथ में सर्वथा वर्तमानोपि स योगी मयि वर्तते। पूरे श्लोक का उच्चारण एक साथ सर्वभूतस्थितं यो मां भजत्येकत्वमास्थितः सर्वथा वर्तमानोपि स योगी मयि वर्तते। एक बार फिर से सर्वभूतस्थितं यो मां भजत्येकत्वमास्थितः सर्वथा वर्तमानोऽपि स योगी मयि वर्तते। श्लोक का अर्थ देखते हैं। अब भगवान ने जिस तरह पिछले वाले श्लोक में जो भक्ति योगी है उसके अनुभव की बात को बताया कि जो भक्त सब में परमात्मा को देखता है और परमात्मा में इस संपूर्ण जगत को देखता है, उसके लिए परमात्मा अदृश्य नहीं होते और वह भक्त भी परमात्मा के लिए अदृश्य नहीं होता है। अब भगवान जो ध्यान करने वाले सिद्ध भक्ति योगी हैं उसके लक्षण बताएंगे। सर्वभूत स्थितम मतलब सर्वभूत स्थितम, सर्व यानी सभी, भूत यानी प्राणी, स्थितम यानी स्थित, तो संपूर्ण प्राणियों में स्थित, यो यानी जो, माम यानी मुझे, भजत एकत्व, देखिए इसमें कैसे शब्द बनेंगे, भजति, फिर एकत्व, मास्थित का म एकत्व के साथ जोड़ देंगे तो एकत्वम धन आस्थितः, तो भजति यानी भजता है, एकत्वम मतलब एक ही भाव से, एक और त्वम यानी आप, मतलब आप एक ही हो, मतलब एक ही भाव से कि केवल एक परमात्मा ही सब कुछ है, इस एक ही भाव से जो भजन करता है, आस्थितः, आस्थित स्थित हुआ, सर्वथा वर्त, सर्वथा यानी सब कुछ, वर्तमानोपि, इसमें दो शब्द है, वर्तमान धन अपि, वर्तमान का अर्थ हुआ बर्ताव करता हुआ, अपि यानी भी, स यानी वह, योगी यानी योगी, जो हम लोग भक्ति योगी के बारे में बात कर रहे हैं वह, मई यानी मुझ में, और वर्तते यानी वह बर्ताव कर रहा है, मतलब वो निरंतर मुझ में ही स्थित है। पूरा अर्थ हुआ मुझ में एक ही भाव से स्थित हुआ जो भक्ति योगी संपूर्ण प्राणियों में स्थित मेरा भजन करता है, वह सब कुछ बर्ताव करता हुआ भी मुझ में ही बर्ताव कर रहा है, मतलब वो नित्य निरंतर मुझ में ही स्थित है। कहने का तात्पर्य क्या हुआ कि जो <clears throat> एक ही भाव से, मतलब जिसके लिए सब में परमात्मा है और सब कुछ परमात्मा में है, तो उसके लिए केवल एक की ही सत्ता है और वो कौन है? परमात्मा की। तो जो इस एक भाव से स्थित हुआ वह भक्ति योगी है, तो वो संपूर्ण प्राणियों में भी किसको देख रहा है? परमात्मा को देख रहा है। उसके लिए वो प्राणियों की सत्ता नहीं है, जीव की सत्ता नहीं है, उसके लिए हर जगह केवल परमात्मा की सत्ता, इस संसार की सत्ता नहीं है। तो वो संपूर्ण प्राणियों में स्थित है, मतलब इन सब प्राणियों में जो स्थित परमात्मा है उनका भजन कर रहा है, ठीक है। तो इस वजह से वो सब कुछ कार्य कर रहा है। मतलब जैसे आप, आप हम लोग नॉर्मल जैसे हैं, हम लोगों के आसपास जितने भी व्यक्ति हैं हम उनको व्यक्ति ना समझकर परमात्मा का स्वरूप समझ रहे हैं। तो वो सब में स्थित होता हुआ भी जो सब में प्राणियों में स्थित है परमात्मा उनको देख रहा है। तो वो सब कुछ बर्ताव यानी व्यवहार करते हुए, जो भी व्यवहार का कार्य उसके समक्ष आ रहा है वो करते हुए भी वो हर समय किसके अंदर स्थित है? परमात्मा के अंदर स्थित है। क्योंकि उसके लिए सब कुछ केवल परमात्मा ही है, सब कुछ परमात्मा में है और परमात्मा ही सब में है। तो इस वजह से उसके लिए परमात्मा कहीं अदृश्य होते ही नहीं। तो वो सारा व्यवहार करते हुए केवल और केवल परमात्मा में ही स्थित है। अविनाशी सहज सुख राशि, हे नाथ हे मेरे नाथ, मैं आपको भूलूँ नहीं। नारायण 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 नारायण।